आपको बताएंगे ऐसे आठ अस्थान जिसके आठ स्वाद घर बनवाने से आपको परिशानी हो सकते। सभी का सपना होता है कि उसका अपना एक घर हो जिसमें अपने परिवार के साथ सुख शैन से रह सकते। कुछ लोग चल्दवाजी में ऐसे अस्थान पर घर बना लेते हैं जहां उन्हेंने परिशानी होगा सामना करना परता है। बविश्य पुरान में कुछ ऐसे अस्थानों के बारें बताया गया है जिनके निकट घर नहीं बरवाना चीए। आज हम आपको ऐसे अस्थान के बारें बता रहे हैं जहां आपको नहीं बरवाना चीए। पहला है नगर के द्वार। नगर के द्वार से अर्थ होई एस्थान जहां शहर की सीमा समाप्त होकी है। शहर की सीमा से बाहर घर भनवाने के कः नुक्सान हो सकता है। जैसे आपत्ती कालिमोहा किसी परकारे की मदद मिलने की संभावना बहुत कम रहती है। ऐसे अस्थान पर छोग डाको यादी का भेह बना रहता है। इन वक्त पर यदि किसी जरूरी वस्तु की जरूरत हो तो वह नहीं मिलेगी है। अगर कुल बाहरी भी बत्ती आजाए तो उसका अकसर सबसे पहले नगर के बाहर रहने वाले लोगों पर करता है। जरूरी सिवाओं के लिए भी ऐसे अस्थान पर घर बनवाना सुहिद्य जनग नहीं है। इसलिए नगर के द्वार यानी शहर के बाहर घर नहीं बनवाना चीए। पिर 4. चौराह। बविश्य कुरान के अनुसार चौख यानी चौराह पर भी घर नहीं बनाचीए। चौराहे पर लोगों औवाहनों का आवागमन निरंतर बना रहता है। उनकी आवाजों का असर घर के ओरा मंदल पर पढ़ता है, जिसके कारण अनेक परकार की परिशानिया घर में बढ़ी रहता है, चोराहों पर अक्सर बाजार विक्सित किये जाते हैं, जिससे वहाँ चहल पहल बढ़ी रहता है, इसके वीपनित परभाव भी घर की पॉजिटि पर यभ घ्रिशाला के पास, यभ घ्रिशाला वो अस्थान होता है, जब बिशाला में प्रति दिन ब्रामोनों दुवारा मंतु चार के साथ, विविन कारियों के सिद्धी के लिए यभ किया जाते है, ऐसे अस्थान के आसपास घर नी होना चुछिए, तो कि ये इस्थान पहुती ही पवित्र होता है। उनके आस पास बिधियतस लोगों का निवास होने से उनके पवीधता पर असरड़ होना है। ऐसा भी नियम है यह घृषाला में घता उसके आस पास नहीं सोना चीहा। इस Deštiukonnen में ध्यान में रहते हुए यक रिशाला के आस्पास घर हुना उचीद मित नहीं है अता घर ऐसे अस्तान पर बनवना चीह है जिसके निकट को यक रिशाला है पर जाहती है श्लपी के रहने का अस्तान है जिस असतानपर शिलपी यानि कारियर लोग रहते हैं, वाँ भी घर नहीं बनवनाना चछिए यानि भे लोग जो लकडी, पत्थर, लोहे, या इकोट ठोक ठाậ के रुपयोंगी रस्तू बनाते हैं जिस अस्थान पर शिल्पी रहते हैं, वहां निरंतर उनके काम के द्वारा शोर होता रहता है। ऐसे अस्थान पर रहने से घर की पॉजिटिव एनर्जी पर उसका आफर पड़ता है। जो परिबार के लोगों को भी प्रवावित रहती है। लागातार आवाज आने से मनो मस्तुषक पर भी उसका आफर पड़ता है। अट जिस अस्थान पर शिल्पी रहते हों, वहां घर नहीं बनवाना चीए। फिर जुआ खिलना तथा मानस महिद्रा बेचने का जो अस्थान होता है। जिस अस्थान पर जुआ खिला जाता है, कता मानस महिद्रा यादी, मादिक पदार्थ बेचे जाते हैं। वहां भी घर नहीं बनवाना चीए। ऐसे अस्थान पर और समाजिक लोगों का आना जाना लगातार मना रहता है। जो कि समाजिक वो प्रावरिक पारिवरिक दिश्टिकों से खीक नहीं है। ऐसे अस्थान पर आये दिन मारपीट, उर्दन और अण और वैधानी कतिवीदियां होती है। ऐसे अस्थान पर घर होने से उसका आसर परिवार के लोगों पर भी पढ़ता है। विशेशकर बच्चों पर। बच्चे जब ऐसे गतिवीदियां देखते हैं तो उए उस और जल्दी आकर से तो सकते हैं। इसका प्रभव उन बच्चों पर उनके परिवार के भविश्य पर भी पढ़ सकता है। इस वे जिन अस्थानों पर जुआ खिला जाता है या मान समध्र का वैपार किया जाता है ऐसे अस्थान पर घर में ही पर्मान अच्छी है। फिर पाकंडियों वराजा के नौकरों पर रहने का अस्थान। जिस अस्थान पर पाकंडी लोग वो राजा के नौकर रहते हैं, वहाँ भी घर नहीं होना चीए पाकंडी लोगे के पास घर होने से वे आपको अपने जान में फसा कर आपने ही नुकसान कर सकते हैं ऐसे लोग से बच कर रहने में भलाई है, पाकंडी लोग से देव अपने हित की बात सूचते हैं ऐसे में अपने आस पास रहने वाले लोगों का नुकसान करने से भी नहीं चुकते हैं जिस अस्थान पर राजा के नौकर रहते हैं उसके निकट रहना भी ठीक हुँ है राजा के नौकर आपकी छोटी से गल्दी को भी बढ़ा चड़ा कर राजा के सामने वादा सकते है ऐसी सिथी में राजा आपको distances कल दुछ है इसलिए जिस अस्थान पर पाठंडी लोग वो राजा के नौकर निवास करते हैं, वो आज पाठंडी बनाना अच्छी है, अभी राजा के नौकर इन दे सेंस अभी ऐसा है, आज के टैन के अगर में दो देखते हैं, तो समझी अगर कोई पुलिस का अदमी आपके घर के पास में रहता हो, या कोई मंत्री का आदमी आपके घर के पास रहता है, तो यह चुबली करने जैसे जो चीह हरकते हैं, यह उसर की हरकत कर सकते हैं, अगर आज के परिवेश में देखें, पिर देव मंदिर के मारक पर, होईश्य पुरान में जिस रास्ते पर आगे जाकर कोई मं मंदिर हो, वहाँ भी घर बनवाने की मनाई है, ऐसा इसलिए क्योंकि उस मारक पर लोग का आना जाना लागतार बना रहता है, ऐसे स्थान पर सड़क पर हमेशा भीर नज़र आती है, जिनका शोर घर में सुमाई देता है, इसके कारण घर में सुख शांती नहीं जगती है, जो लोग किसी बिमारी से ग्रसीत होते हैं, वह भी स्वास लाग लिए मंदिर जाते हैं, ऐसे में उनके बेक्टिरिया वाइरस का असर हम पर हो सकता है, इसलिए मंदिर जाने वाले राज़ते पर घर नहीं परवाना चाहिए, फिराजमार्ग और राजा के महिल के बास, वर ऐसे अस्थान पर आम तोर पर सामानने लोगों का आने जाने पर पाविंदी होता है, सुरच्छा के दिश्टिकोन से कुछ विशेश मौकों पर और रहने वाले लोगों पर भी नज़र रखी जाते हैं, इसका असर हमारे निजी जीवन पर भी पढ़ता है, अता राजमार् कुछे पदबर जो लोगों रहते हैं, वह अले रास्ते पर घर नहीं बरवाना चीए, धन्यवाद